आज हमने इसमें करना है मोडिफाइए की सारी कमांडे में बहुत सारी कमांडे जैसे मूड, कॉपी, रोटेट, मिरर, स्की, लैटर, तो अगर हमने आटोगड सीख नहीं है करते हैं कि आटोगड में सबसे बढ़िया कौन जो जल्दी बनाने के लिए कुमांडों पर कमांडों पर जिरूरी है तो सबसे पहले हमरे पास मूड को मांड के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कोई भी चीज बना लेते हैं तो यह कुछ भी मैंने बना लिया यह हमारा थर्ड ट्रेटोरियल है इसके पहले दो ट्रेटोरियल हम कर चुके हैं अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल सब्सक्राइब कर लिए और अगर वीडियो पसंद है तो लाइक और कमेंट करना है कोई भी दिककत नहीं है कोई कमांड नहीं साहँ हमें आ रही तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते है वर्ट सब्सक्राइब करना है तो हमने करनी है मूब पॉंअ को होगा है मूब निकर शॉट्गर की होती है M एम लिख के अगर enter दभाएंगे तो move कमांड रख जा है move lock, object select किया, enter, कहां से उठा के, कहां पे रखना है दो चीजे चाहिए, एक base point चाहिए और एक displacement point चाहिए वरी किस command को कहां से उठा के, कहां पे रखना है move कमांड लिए, object select किया और जो बेस पॉइंट उठा लेंगे वहीं पर रखा जाए इसमें और खाजियत भी है अगर मैं और फिर मैं मूव कमांड लेता हूं तो मैं बेस पोइंट करने की बजाए मैं वेली बसकता हो के 50 को करना है चीज हम कर सकता है यहाँ आपर होता है ऑडुलर ट्रैकिग पोलर ट्रेकिंग का मतलब यह है कि हम यहां पर एंगल सिलेक्ट कर सकते हैं तो बूव के लिए पोलर ट्रेकिंग में बता रहा था कि मांलूब आपर करकेता है तो अब क्या है यह वो ट्रेक करने लग जाएगी दस दिगली पर 20 इंशालीज डिगली पर किसी पी डिगली पर लाइन लगा सकते हैं अब मूव में क्या फायद है मूव में मूलोव मेरे पार यह लाइन नहीं है मैंने या आप एक सर्कल बना र तो क्या करेंगे मूव लेंगे object select enter base point के वाद कितने डिगरी पर चाहिए पर value कितनी होनी चाहिए मैंने का जी 50 तो यह 40 डिगरी पर move हो है 50 distance के साथ यानि हमने distance भी दिया है और angle भी दिया है और वह भी move के अंतर है फिर ट्रेकींगे short cut की होती है F10 कि यहां हम जिए 23G कर देंगे 10 – 15 – 14 – 30 दिए उतने उतने डिगरी पर track होने लग जाए ऒर alt में चेफे जाए पोलर करेंगे सेटिंग में जाएं तो यहां पर मैं additional angle भी दे सकता हूं जो इन में available नहीं है माल लो यहां पर है नहीं तो अगर मुझे चाहिए माल लो 11 degree पर मैं यहां पर new करके 11 degree कर दूंगा तो okay करेंगे तो यहां पर देखो 11 degree भी आगा तो मैं 11 degree select कर सकता हूं अब जो ट्रेकिंग आएगी वह जीरो पर उसके बाद 11 degree पर उसके बाद 22 degree पर ऐसे से आने रखे रहें तो अगर मुझे कोई additional angle add करना है तो वह भी मैं add कर सकता हूं तो हम move command कर रहते है move point की shortcut की है M और polar tracking की shortcut की है F tab ठीक है तो move लिया object select किया enter कहां से उठा के कहां पर रखना है एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर मैंने move करते हुए दूर कोई point ले लिए move करते हुए दूर point ले लिए तो जब मैं कहीं पर भी click करूँगा तो रखा भी वह उतनी ही दूर रहे है इसलिए base point जो है वह सही होना बहुत important है कि हम कहां से उठा रहे हैं तो रखा भी उतनी ही दूरी पर जाए सब्सक्राइब अब्जेक्ट बेस पॉइंट डिस्प्लेस्मेंट ठीक होगा है बिल्कुत सेम कमांड ऐसी ही एक और है copy जो option मूव में है वो सभी copy में भी है copy लो object select करो enter base point displacement को कोपी में multiple copy बना सकते हैं मूव में सिर्फ एक ही move हो सकता है ठीक है बड़ कॉपी में हम जितनी मर्जी copy जो है वो बना सकते है ठीक है तो मूव भी समझ में आ गया copy में समझ में आ गया कोपी की shortcut की होती है सी ओ सी ओ लिक के एंटर करेंगे तो copy अने लिए कि कोपी की एक और खास जियत होती है copy और remove दोनों की कि हम किसी भी चीज को जहां से देखो सोड़ी सी ध्यां से देखने वाली चीज है कि मैं किसी चीज को copy करके कि उसी के बेज़ पॉइंट जो उठाके अपने ही बेज़ पॉइंट पर रख से कि भू में ज्यादा अच्छे से समझ आएगा पर भू लिया object select किया कि मैंने अपना ही बेज़ पॉइंट उठाके अपने ही बेज़ पॉइंट में अब यह एक्जेक्टली जितनी इस लाइन की लेंथ है उतना उपर है कि मैं बापने की जुरुरत नहीं पड़ी है ठीक है कि समझे आए बात तो बूब कुमाइड लेगे इसको वापर अपने जगा पर लियाते है कि आपके खोल के रखना है गलत पॉइंट पर क्लिक कर दिया तो गलत ही होगा कि मुव के लिए एक चीज और भी यूज कर सकते हैं हमने कोई कमांड नहीं ली हमने क्या की है इस सेंटर प्रॉंट धूब लग्त है तो हम इसको बोता है ग्रिप पॉइंट मैं यह जो नीले लंकार है इसको क्रीबध करूंगा तो है रेड हो जाएगा और अपना इसको italiano स Давайन Africans पर चलेगी और लाइन के खेश में नहीं चलेगी क्यों क्योंकि assumptions में वह फिर अपना एंगल चेंज कर लेगा कि अगर लाइन को करना है तो और सेंटर पॉइंट से हो सकता हुए कि अगर सेंटर पॉइंट से करेंगे तो कोई प्रॉल भी नहीं है ऐसी जो अगर हमने एक्स्टेंशन लाइन ओन करी हुए और मैं इस पॉइंट को पगड़के देखो आगे ट्रैक कर सकता हुए इसको करना तो इसको मैंसे बीकर तो आज तो मूब भी समझे में आगे हमारे को कॉपी भी समझे में ठीक है तो नेक्ट कमाड़ है रोटेट अब इस दुनिया में जितने भी चीज़ आए जब हम उनको रोटेट करने की कोशिश करते हैं तो वह किसी बेस पॉइंट के चारव तरफ रोटेट हो यानि जो भी चीज बेस पॉइंट और जिस पॉइंट को भी बेस पॉइंट माल देंगे उसके चारो तरफ रोटेट होना है । ऐसाए है कि ज़्क्रेण कर रोटेट या क्या कुछ गप्रॉडीज पर रॉटेट करोगगों, एक बेस पॉइंट बता दूँ तो यह उस बेस पॉइंट के चारो तरफ रोटेट होनाfred सब्सक्राइब बात है रोटेट करो ऑब्जेट सेलेक्ट एंटर बेस पॉंट तो अब यह बुज़र कितने डिगरी पर रोटेट करना है मैंने का जी मुझे 30 डिगरी पर रोटेट करना है तो वह 30 डिगरी रोटेट हो जाएगा अगर मैं रोटेट में माइनस में वैल्यू भरता हूं तो तो अगर मैं वैल्यू भरता हूं प्लस में तो एक चीज का और ध्यान रखना है कि रोटेट करते हुए अगर मैंने बेस पॉइंट देने के बाद कॉपी ओन कर दिया तो रोटेट भी होगा और कॉपी भी होगा अधे में अगरे निजा क्लोड़ करना है जायकर लूट अप्जेट करो एंटर बेस पॉइंट कॉपी कितने डिगरी चालिट तो वह 40 डिगरी पर एक और कॉप्पी बना देगा है ठीक है रोटेट कमांड रोटेट की शॉर्टकट की होती है आरव ठीक हो गया नेक्स्ट हमने कमांड जो करनी है उसका नाम है मिर्र मिर्र की शॉर्टकट की होती है एम आई मिर्र कमांड करने के लिए हमारे को चाहिए एक मिर्र जिसके अलॉंग मुझे मिर्र करना है तो हमने क्या किया मिर्र कमांड ऑब्जेक्ट स्लेट किया एंटर किया और दो पॉइंट बताए एक पॉइंट यह एक पॉइंट यह दोनों पॉइंटों के अकॉड़ी मिर्र हो जाए कि हमने क्या का मिर्र करना चाहते हैं इसको एंटर और दो पॉइंट बताने एक पॉइंट यह एक पॉइंट अगर जो मेरी मिर्र लाइन है कि वह किसी एंगल पर हो मेरर ऑप्जेट सेलेक्ट एंटर एक पॉइंट यह एक पॉइंट तो एंगल पर मिर्र लाइन के ओपर डिपेंड करता है कि मारी मिर्र लाइन कैसी है उसके एक औरिंग मिर्र हो मिर्र अप्जेट सेलेक्ट एंटर एक और एक पॉइंट थिंग ओभी जूरुइट मेरबर लाइन हो इसकी है मिर्र कम्राड लेकर हम अपने ही दो पॉइंट हो फेंगद हो एक और एक पॉइंट हो एंटर मिर्र कर सकते हैं मिर्र ऑफजेट्ट सेलेक्ट एंटर एक पॉइंट ये एक पॉइंट जो दो पॉइंट सेलेट कर देंगे उसके एक वाडिंग मिर्र होने लगए ठीक होगे कोई जुरूर नहीं है मर पास लाइन लगी हो कोई दो पॉइंट भी हो सकते हैं गतार ऑफ्जेट्स एंटर एक पॉइंट इसका इसका मिड़ और एक पॉइंट जो दो फोइंट रही है उनके एक न糖द हो जाए एंटर एक पॉइंट ये और एक और था यहां पर द Maar तो ऑने-एंडि बेन दो पॉ안ट की Globe कोई भी चीज है उसको मेरे कर सकते हैं कि मेरर ऑप्जेट सेलेक्ट एंटर एक पॉइंट यह और एक पॉइंट इसमें और ऑप्शन भी होती है अगर हम ध्यान से देखें तो कि जब हम मिरर कर रहे थे ऑप्जेट किया एंटर दो पॉइंट देने के बाद यह हमार से पूछता है एरेज सोर्स ऑबजेक्ट अब डिफर्ट एंटर मारते हैं तो नो हो जाता है आगर हम यहस कर देंगे तो इधर वाला मिड़ जाएगा और इधर आजए अ है क्योंकी सोर्स upwardजेट आपको ए्रीज करना प्लिफ करना है की No मेरर और सट्वलेट एंटर एकांट यह अकरमे यह रही है कर देता हूं तो यह वाला मिड़ जाएगा और इधर यह경 तो यह थी मेरर को मांड थीक है मूव भी होगई हमारे को कॉपी भी होगई प्रोटेट भी होगई मेरर भी होगई ठीक है नेक्स्ट हमने जो करनी है कमांड वह है श्रेच स्केल ट्रिम फिलेट चैंप पर एरे एक्सप्लोड ऑफशेट ठीक है यह कमांड हम नेक्स्ट ट्रिम में करते हैं वीडियो बहुत लंबी हो रही है इसलिए सब्सक्राइब कर लो तक कि नेक्स्ट ट्रिम का लिंक आपको मिल रहे हैं कोई दिक्कत आ रहे हैं इन कमांडों में तो वाट्सब कर सकते हैं कमेंड बॉक्ट को बश्क्राइब